Hello friend, welcome to my YouTube channel. बात करेंगे Manappuram finance के क्वार्टर थ्री के नतीजों के बारे में। तो नतीजे किस तरह के निकल के आए हैं उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे, जो कि फ्रेंड्स आपको पता होगा कि पिछले काफ़ी दिनों से Manappuram में काफ़ी ज़्यादा दबाव में स्टॉक्स में देखने को मिल रहा था और उसके पीछे जो रीज़न है वो आपको क्वार्टर थ्री के नतीजों में साफ क्लियर देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। तो नतीजे के ऊपर हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे और साथ में फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो बाज़ार में हमें जो गिरावट की सिचुएशन देखने को मिल रही है उसके पीछे भी काफ़ी सारे रीजंस है। शायद आपको पता होगा फ्रेंड्स, रूस और यूक्रेन के बीच में जो माहौल बना हुआ है उसके चलते भी बाज़ार में कहीं ना कहीं गिरावट की हमें सिचुएशन नज़र आ रही है। और फिर साथ में आपको पता ही है कि बॉन्ड यील्ड है, फिर साथ में इन्फ्लेशन है, इन सब का भी इम्पेक्ट तो है ही फ्रेंड्स। तो ग्लोबली काफ़ी सारे इम्पेक्ट है बाज़ार में, जिसके चलते हमें बाज़ार में दबाव देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। लेकिन अगर आप अच्छे लेवल पे स्टॉक खरीदेंगे फ्रेंड्स तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे बड़े मुनाफे होंगे, जो कि फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि बाज़ार में खरीदारी ऑलवेज डिप में करनी चाहिए। जब बाज़ार गिरते तब खरीदारी करना चाहिए और जब बाज़ार बढ़ते हैं तब वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए फ्रेंड्स। तो Manappuram की बात करें तो अच्छे लेवल पे स्टॉक आ चुका है, ऊपरी लेवल से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है और नतीजे किस तरह के निकल के आए उसके ऊपर हम एनालिसिस करते हैं और नतीजों के दम पे आगे क्या पॉसिबल लेवल और target stocks में देखने को मिल सकता है उसके बारे में भी सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश करूंगा इस वीडियो के माध्यम से। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले। चैनल पर नए तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप हमारी प्राइम सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इंक्वायरी कर सकते हैं। और telegram channel का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहे तो telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको स्टॉक रिलेटेड अपडेट्स मिलते रहेंगे फ्रेंड्स। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Manappuram finance के क्वार्टर थ्री के पीडीएफ फाइल मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है और नतीजे फ्रेंड्स आप लोगों के सामने है। और मैं आपको बता दूं साथ में फ्रेंड्स कि Manappuram finance ने डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट किया है, तकरीबन जीरो पॉइंट पचहत्तर पैसे का इंटरिम डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है। तो जिसके पास भी Manappuram finance का शेयर है उसको तकरीबन पचहत्तर पैसे का इंटरिम डिविडेंड मिलेगा फ्रेंड्स, जो कि रिकॉर्ड डेट बताई गई है वो पच्चीस फरवरी रिकॉर्ड डेट है और मार्च मंथ में ये इंटरिम डिविडेंड आपके अकाउंट में आएगा फ्रेंड्स, ऐसा बताया जा रहा है। और नतीजों के ऊपर एक नज़र करें तो यहाँ पे आपको जो सारी वैल्यू देखने को मिलेगी वो इन करोड़ में नजर आएंगी। और यहाँ पे आपको क्वार्टर थ्री के नतीजे देखने को मिलेंगे, यहाँ पे पिछले क्वार्टर के नतीजे और यहाँ पे पिछले साल क्वार्टर थ्री के नतीजे देखने को मिलेंगे फ्रेंड्स। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की बात करूँ तो इस बार क्वार्टर थ्री में ग्यारह सौ करोड़ का हमें रेवेन्यू देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में आप देख सकते हैं ग्यारह सौ सत्तर करोड़ के आसपास के रेवेन्यू थे। तो यहाँ पे हमें रेवेन्यू में गिरावट नज़र आ रही है। और पिछले साल क्वार्टर थ्री की बात करें तो तेरह सौ बावन करोड़ के रेवेन्यू थे।
तो यहाँ पे मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी रेवेन्यू में गिरावट की सिचुएशन नज़र आ रही है फ्रेंड्स। तो डेफिनेटली आप देख सकते हैं यहाँ पे रेवेन्यू कंटिन्यूसली हमें गिरते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसका इम्पैक्ट हमें शेयर प्राइस के ऊपर भी देखने को मिल रहा है और इसके चलते हमें स्टॉक्स में भी दबाव की सिचुएशन नज़र आ रहा है फ्रेंड्स। और यहाँ पे मैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करूँ तो कंपनी ने जो खर्चा किया है उन खर्चों को अगर आप इन टोटल इनकम में से माइनस कर दोगे तो यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखने को मिलेगा बिफोर टैक्स, वो आप देख सकते हैं तकरीबन 345 करोड़ का नज़र आ रहा है, जो पिछले क्वार्टर में 475 करोड़ के ऑपरेटिंग प्रॉफिट थे। तो आप देख सकते हैं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम होते हुए नजर आ रहे हैं और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी भारी गिरावट की सिचुएशन देखने को मिली है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। और अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें आफ्टर टैक्स, तो वो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस बार कंपनी ने तकरीबन 260 करोड़ का नेट प्रॉफिट किया है क्वार्टर थ्री में, जो कि पिछले क्वार्टर में यानी क्वार्टर टू में 355 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। तो यहाँ पे मैं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे गिरावट की सिचुएशन नजर आ रही है। और पिछले साल क्वार्टर थ्री की बात करें तो चार सौ बासठ करोड़ के जो नेट प्रॉफिट थे तो उसके मुकाबले भी यहाँ पे गिरावट नज़र आ रही है। यानी फ्रेंड्स नतीजे काफ़ी ज़्यादा में डिक्लाइन देखने को मिल रहा है क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे and year one year basis पे, जिसका इंपैक्ट हमें स्टॉक्स के ऊपर कंटिन्यूसली देखने को मिल रहा है और स्टॉक्स भारी दबाव में नज़र आ रहा है फ्रेंड्स। और यहाँ पे अगर आप नतीजों को और अच्छे से समझना चाहते हैं तो ईपीएस के माध्यम से भी समझ सकते हैं। ऐसा कि आप देख सकते हैं अर्निंग पर शेयर रेशियो जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो तीन रुपये छः पैसे का, कंपनी को पर शेयर पे तीन रुपये छः पैसे का प्रॉफिट हो रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में चार रुपये उन्नीस पैसे का पर शेयर पे प्रॉफिट हो रहा था और पिछले साल क्वार्टर में पाँच रुपये पचास पैसे का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे friends quarter and quarter basis पे एंड ईयर वन ईयर बेसिस पे ईपीएस भी कम होता हुआ देखने को मिला है। तो ओवरऑल फ्रेंड्स नतीजे डिक्लाइन आया है, जिसके चलते हमें स्टॉक्स में दबाव का सिचुएशन नज़र आ रहा है। लेकिन अब जिस तरह से स्टॉक्स का जो प्राइस है वो हमें काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है फ्रेंड्स, और नतीजों से पहले स्टॉक्स में काफ़ी अच्छा करेक्शन भी हो चुका है। तो अब यहाँ पे आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं Manappuram finance में, और अगर आपने लंबी अवधि का व्यू रखा तो यहाँ पे डेफिनेटली बड़े मुनाफे भी देखने को मिल सकते हैं। तो नेक्स्ट क्या पॉसिबल target स्टॉक्स में देखने को मिल सकते हैं उसके ऊपर एनालिसिस करते हैं चार्ट्स के ऊपर। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहें। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Manappuram finance का चार्ट मैंने वीकली टाइम फ्रेम पे ओपन किया है और यहाँ पे कुछ लाइनें भी ड्रॉ करके रखी है, जो कि एक अहम लेवल था एक सौ पचपन रुपये का एक बढ़िया सपोर्ट लेवल था जहाँ पे स्टॉक संभलता हुआ भी नज़र आ रहा था। और पिछले दिनों इसी लेवल से हमें स्टॉक्स में तकरीबन दो सौ पच्चीस रुपये तक के मोमेंटम देखने को मिले थे। तो अच्छा लेवल था, लेकिन जिस तरह से बाज़ार में हमें गिरावट की सिचुएशन देखने को मिले, जिस तरह का बाज़ार में दबाव था, उसके चलते आज हमें गैप डाउन ओपनिंग के साथ स्टॉक्स में कंटिन्यूसली गिरावट की सिचुएशन देखने को मिली और साथ में नतीजे भी आप देख सकते हैं एक ज़बरदस्त डिक्लाइन देखने को मिले, जिसके इम्पैक्ट हमें स्टॉक्स में देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। और यहाँ पे जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है वो 140 का, जहाँ से हमें पिछले दिनों भी एक बढ़िया अपमूव देखने को मिला था तकरीबन दो सौ बीस रुपये तक का। तो फ्रेंड्स ये भी यहाँ पे एक सपोर्ट की तरह काम करता हुआ लेवल नजर आएगा 140 का, और उसके नीचे जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो एक पच्चीस सौ रुपये का फ्रेंड्स। ये अपना आप में एक बहुत ही अच्छा लेवल है जो कि फ्रेश लेवल है। बाकी ये सारे लेवल देख सकते हैं आप, टेस्टेड है, देख सकते हैं आप, ये सारे लेवल अब टेस्ट हो चुके हैं। ये लेवल काम नहीं करेंगे। 140 का लेवल अगर काम नहीं करेगा, बाजार में गिरावट की सिचुएशन अगर भारी रही फ्रेंड्स, तो 125 तक लुढ़कता हुआ Manappuram नजर आ सकता है। और आप चाहे तो 125, 130 की रेंज में फ्रेश पोजीशन बना सकते हैं लंबी अवधि के लिए, और यहाँ से आप बड़े target भी निकाल सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपने ऊपरी लेवल पे भी पोजीशन बनाई है 160, 165, 155 के आसपास, तो आप एक्यूमुलेट कर सकते हैं। 140 के नीचे आता है तब यहाँ पे आप पोजीशन एक्यूमुलेट करना स्टार्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे मुझे लगता है कि डेफिनेटली 125 का जो लेवल है वो सस्टेन हो जाएगा अगर और भी गिरावट स्टॉक्स में देखने को मिली तो। और यहाँ से ज़बरदस्त रिवर्सल नजर आएगा। रिवर्सल आपको ऐसा ही देखने को मिला, आप देख सकते हैं ज़बरदस्त ये जो तेज़ी देखने को मिली, ऐसी ही तेज़ी आपको इसी लेवल से देखने को मिल सकती है। फिर यहाँ से आपको इमीडिएट target 155 और 185 तक के भी देखने को मिल सकता है। और लंबी अवधि के लिए होल्ड किया तो यहाँ पे फिर से 200 प्लस के भी target Manappuram में देखने को मिलना चाहिए फ्रेंड्स, लेकिन उसके लिए आपको होल्ड करना पड़ेगा लंबी अवधि में। लेकिन आपको अपना भी एनालिसिस करना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेनी है, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनानी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले। चैनल पर नए तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.